एक प्राचीन गाँव के पास एक बर्फीली झील थी, जिसे लोग भूतिया झील कहते थे। गाँव वाले इसे सर्दियों के मौसम में भी नहीं छूते थे, क्योंकि वहाँ अजीब अजीब घटनाएँ होती थीं। लोग कहते थे कि झील में एक chudail की आत्मा बसी हुई है, जो किसी के पास आकर उसे बर्फ में बदल देती है। एक दिन गाँव में एक साहसी युवा नामक आदित्य आया। उसने गाँव वालों से सुना था कि झील में छिपा एक खजाना है, जिसे पाने के लिए chudail को हराना होगा। आदित्य ने तय किया कि वह इस चुनौती को स्वीकार करेगा। वह एक ठंडी रात को झील के पास पहुँचा और ध्यानपूर्वक देखा कि झील की बर्फ पर कुछ अजीब निशान बने हुए हैं। वह ध्यान से उन निशानों का पालन करते हुए झील के केंद्र तक पहुँचा। वहाँ उसने एक पुराना खजाना देखा, लेकिन खजाने के चारों ओर एक सफेद धुंध और बर्फ की परत थी। chudail अचानक प्रकट हुई और आदित्य से कहा, यह खजाना मेरी आत्मा का हिस्सा है। इसे पाने के लिए तुम्हें एक कठिन परीक्षा से गुजरना होगा। chudail ने आदित्य को चुनौती दी कि वह झील में जमी बर्फ को सही ढंग से हटाए और खजाने को उजागर करे, बिना किसी गलती के। आदित्य ने अपनी सूझबूझ और हिम्मत का प्रयोग किया। उसने बर्फ को सावधानीपूर्वक हटाया और देखा कि खजाना एक बहुत ही कीमती वस्त्र और कुछ प्राचीन वस्तुएँ थीं। जैसे ही उसने खजाने को पूरी तरह से उजागर किया, chudail की आत्मा प्रकट हुई और उसकी मुस्कान से झील का बर्फ धीरे धीरे पिघलने लगा। chudail ने आदित्य को धन्यवाद कहा और बताया कि वह अब मुक्त हो चुकी है। आदित्य ने खजाना गाँव वालों को दिखाया और उसे गाँव के मंदिर में समर्पित किया ताकि सभी उसकी मदद से लाभ उठा सकें। chudail की आत्मा को शांति मिली और झील एक बार फिर से शांत और सुरक्षित हो गई। इस तरह आदित्य ने अपनी साहसिकता और बुद्धिमत्ता से chudail को मुक्त किया और गाँव की भलाई के लिए खजाना प्राप्त किया।